हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत हमारे स्टेनल के, आज हम लोग बात करने वाले हैं प्रकास के प्रावर्तन के बारे में और प्रकास के अपवर्तन के बारे में, तो हम पहले बात करते हैं प्रकास के प्रावर्तन के बारे में, तो इसका अगर आपको डे और दोबारा उसी माध्य में लोड जाता है तो उसे क्या करते है प्रकास का प्रावर्त नहीं करते हैं जैसे आप इस फिगर में देख रहे हैं कि प्रकास हवा से चलके आ रहा है और आने के बाद जो है सीसा से टकराता है और सीसा प्रकास को फिर से उसी माध्य में यानि हवा में ही भेज देता है तो प्रकास हवा एक माध्य में हवा से होते हुए आया आने के बाद सीसा एक दूसरा माध्य में सिसा से टक्राया और सिसा से टक्राने के बाद प्रकास का जो किरन है वो दो बारा हवा में ही लोड गिया यानि फिर से उसी माध्य में लोड गिया तो इसे क्या कहते हैं प्रकास का प्रावर्तन कहते हैं मतलब जहां से आये भाई उसी माध्य में चले जाओ बस दिसा में हवा में लोड जाता है उसे प्रकास का प्रावर्तन कहता है तो इसका अब नियम को अगर बात करें कि प्रकास के प्रावर्तन के नियम क्या है और दो दो जो नियम है तो इसको किस तरह किसे याद रख सकते है इसको फिगर में आपको कुछ नाम याद करना पड़ेगा तो यह अगर हम बात करें तिस्रा नाम की बारे में तो अगर हम इसके बीच ओ बीच 90 डिग्री का एक लकीर खीचे तो उसको अभिलम कहा जाएगा अभिलम जो 90 डिग्री में खीचेंगे लाइन अगर तु अभिलम होगा उसके बाद जो चोथा नाम है आपतितक्रन आप जानते हैं जो आता है प्रकास करण और अभिलम आपतितक्रन और अभिलम के बीच में जो कौन बनता है उसे क्या कहते हैं आपतन कौन आपतितक्रन से आपतन कौन और प्रावर्तितक्रन और अभिलम के बीच में जो कौन बनेगा उसे क्या कहेंगे प्रावर्तन कौन तो यह जो आपतन में आप्तित्क्रण, अप्वर्तित्क्रण और अभिलम तीनों एक ही बिंदु पर होता है, आप देख रहे हैं एक ही बिंदु पर है, उसकी बाद जो दूसरा इसका नियम लिखना है, वो दूसरा नियम होगा कि आपतन कौन और प्रावर्तन कौन एक समान होता है, यह नि बर देखिए प्रकास को ऊपर वरतन शहती है जब प्रकास माधियम से चल कर आये और दूसरे माधियम सटेख तक्रा sunshine के बाद उसी माधियम में गला दूसरे माध नौकि चले जाए वो या वापस लोटे आने के बाद उसी माध्यम में दूसरे माध्यम में चले जाए वापस न कहते हैं प्रकास का पुरतन हैं जैसे कि आप इस वीडियो में देख भा रहोंगे कि प्रकास की किरण है तक पानी के पानी में तकनाने बाद पानी का दो पıs sua दिशा में थोड़ा परिवर्तन होता है, क्योंकि पानी जो है, एक सरल माधियम है, और जब कि हवा एक विर्यल माधियम है, इसलिए इसकी दिशा में परिवर्तन होता है, आप लोग देख लिए कि प्रकास का अपवर्तन क्या है, इसको आपको लिखना है इस तरीके, जब प् पहला नियम आपको इस तरह की से लिखना है कि आप्ठित करन और अपूवर्तित करन तथा खीचा गया अभिलम या फेडाला गया setting तीनो एक ही समतल में होते है चीआ उसके बात दूसरा नियम जो ये है कि आप तन कौन की जया और अपवर्तन कौन की जया आपतनकों नई जाते है अप्तित करण और अभिलम के बीच में जो कौन बनता है उसे अपकवर्तन कोन क्याता है आपतन कोन की जया और अपवर्तन कोन की जया का अनुपात किनी ही दो माधियम के लिए एक नियंतांक होता है तो ये था आपका दूसा नियम तो आज के लिए इतना ही मिलेंगे फिर एगले वीडियो में थैंक्यो